Nclex exam एक ऐसा एग्ज़ाम जिसके लिए सब लोग वेट करते हैं एलिजिबिलिटी की, और जब टाइम आता है, हमारा एग्ज़ाम आता है, जब उसका रियल टाइम, तो हमें पैनिक होने लग जाता है क्योंकि हम सब एक ही अटेम्प्ट में करना चाहते हैं। अच्छी सोच है, ऐसा होना भी चाहिए, लेकिन अगर नहीं हो रहा है तो क्या हो जाएगा? फर्स्ट अटैम्प्ट में नहीं हो रहा तो सेकंड में कर लो, सेकंड में नहीं हो रहा तो थर्ड में कर लो, लेकिन जो मेन चीज़ है वो ये है कि मोटिवेटेड रहना है, नेगेटिव नहीं होना है। और क्या आपको ऐसा क्यों लगता है, क्या आपके दिमाग में ऐसा आ रहा है कि आपको लगता है कि कोई आपको और इंसान चाहिए जो आपके लिए मटेरियल गैदर करके लेके आए, आपके लिए इंफॉर्मेशन इकट्ठी करे और आपको फीड करे उससे? आपका ब्रेन खुद का है, एग्ज़ाम आपने देने जाना है, पढ़ाई आपने करनी है, ब्रेन आपका यूज़ हो रहा है, किसी और इंसान को क्यों दो दो हज़ार डॉलर दे रहे हैं? अब बहुत सारे लोग मेरे दुश्मन बन जाएंगे इस वीडियो के बाद क्योंकि मैं बहुत ही सच बोल रही हूँ। बिजनेस बन रहा है, बिजनेस चल रहा है, बहुत सारे लोग हैं वो किसी से क्लासेस लेते हैं और फिर आगे क्लासेस देने लग जाते हैं। ऐसा क्या है जो उनको आता है और आपको नहीं आता? अप्रोच, तरीका। अगर कोई कंसेप्ट आपका क्लियर नहीं है तो उसको इस तरह तरह से पढ़ें कि आपको भी किसी और को उसके बारे में बताना पड़े तो आपको प्रॉब्लम ना आए, आपको भी किसी और का कंसेप्ट क्लियर करवाना पड़े, उसकी प्रिपरेशन इस तरीके से करें कि आज आपकी वो असाइनमेंट है और आपको किसी और को उसके लिए प्रिपेयर करवाना है। तो आप यूट्यूब पे जाएंगे, आप रिसोर्सेज को देखेंगे, आप बार बार बुक्स को निकालेंगे, फिर उनको देखेंगे कि उसमें क्या लिखा है। मोटिवेशन की तो सारी बात है। अपनी अपनी मेहनत से जो पैसे कमाए हैं वो आप किसी और को क्यों देना चाहते हैं? दो केसेस हो सकते हैं, या तो आपके पास कोई और जॉब है जिसमें आप बहुत ज़्यादा कमा रहे हैं, आपको लगता है कि आपका दो महीने में पाँच छः हज़ार का पे चेक जाएगा, उससे बेटर है कि आप किसी को दो हज़ार डॉलर दें और उनसे मटेरियल ले लें, उनको उनको रिस्पॉन्सिबल बनाएं कि वो आपके लिए एक मेंटर की तरह काम करे। दूसरी सिचुएशन ये है कि आपको लगता है सब लोग क्लासेस ले रहे हैं तो मुझे भी फर्स्ट अटैम्प्ट में करना है। बहुत सारा एक स्टिग्मा बन गया है कि फर्स्ट अटैम्प्ट में पास करना है। जो थ्री अटैम्प्ट्स में करते हैं, जो फर्स्ट अटैम्प्ट में करते हैं, उनमें कोई भी डिफरेंस नहीं है। एंड में सब लोग एंट्री लेवल की ही प्रैक्टिस के लिए जाते हैं। उससे बेटर ये है कि जो दो हज़ार किसी और को दे रहे हैं वो खुद तीन अटैम्प्ट्स करके उससे भी कम पैसे लगेंगे आपके, लेकिन आपको खुद के आपके माइंड को होगा कि मैंने खुद की प्रिपरेशन की है और मुझे अच्छा लगा कि मैंने एग्ज़ाम पास किया। पता भी होगा कि मुझे कहाँ कहाँ से प्रॉब्लम आई थी और किन चीज़ों के ऊपर मैंने ज़्यादा फोकस किया। आपको खुद को जब आप खुद प्रिपेयर करते हैं ना, किसी एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर करते हैं, तो आपको सच में समझ में आता है कि ये कंसेप्ट आपका क्लियर है भी या नहीं है। और जब आप खुद के कंसेप्ट क्लियर करते हैं तो और दस चीज़ें आप और पढ़ते हैं, यूट्यूब पे जाते हैं, वीडियोस देखते हैं, गूगल पे जाते हैं, बुक्स को निकालते हैं, आपकी नॉलेज लेवल बढ़ता है उससे।
लेकिन जो कोई और आपको प्रिपरेशन करवा रहा है, उस इंसान ने 10-12 लोगों को बढ़ाकर काफ़ी नॉलेज ऐसे गेन कर लिया, पैटर्न समझ में आएगा कि ये क्वेश्चन ऑलमोस्ट मेरे हर स्टूडेंट का गलत हो रहा है, ऐसे क्वेश्चन ऑलमोस्ट हर एग्जाम में आ रहे हैं, तो वो तो ईजी है, आप कर लोगे। लेकिन उसके बाद का वर्क कौन करेगा? जब लाइसेंस आ जाएगा, जब फ्लोर पे जाना होगा रियल काम करने के लिए, वहाँ की असेसमेंट स्किल्स का क्या, वहाँ जो क्रिटिकल थिंकिंग रियल में चाहिए उसका क्या। nclex exam में तो सच में वो ऐसे बात करती हैं जैसे सब कुछ एकदम फाइन चल रहा है, नर्सिंग कोई शॉर्टेज नहीं है, डॉक्टर भी अवेलेबल है, मतलब फुल ऐसे एनवायरनमेंट तैयार किया जाता है nclex exam में जिसमें ऐसे कोई फैक्टर्स नहीं होते जो रियल एनवायरनमेंट में होते हैं। जब रियल में काम करते हैं तो आपके सामने लाइव पेशेंट्स होते हैं, जो जिंदा पेशेंट्स हैं, जिनकी लाइफ आपके हाथों में है। और बुकिश नॉलेज के बेसिस के ऊपर हम ज़्यादा सर्वाइव नहीं कर सकते। हमें रियल में वो सब चीज़ें समझ में आनी चाहिए जो हमें मेन कंसेप्ट्स हमारे फेल हो रहे हैं। अगर बार बार कार्डियक के हमारे क्वेश्चंस गलत हो रहे हैं तो इसका मतलब हमारे कंसेप्ट्स क्लियर नहीं है। और हमने अगर एग्जाम क्लियर कर भी लिया तो जब हमारे पास रियल में कार्डियक का कोई पेशेंट आएगा ना, वहाँ हम फेल हो जाएंगे क्योंकि हमारे कंसेप्ट्स क्लियर नहीं हैं। तो अगर आपके पास इनफ टाइम है, 4 5 6 महीने है, अभी से बुक उठा लें। अगर आपने अभी भी बुक नहीं उठाई है तो शुरू करें, नॉवल की तरह पढ़ें, 10-12 लाइंस पढ़ें, उसमें हर एक चीज़ आपको समझ में आनी चाहिए, लाइन टू लाइन पढ़ लें। क्यों हम उस पल की वेट करते हैं जब हमारे पास एक्चुअली में एटीटी आ जाए और हमारे पास एलिजिबिलिटी आ जाए और हमारा एग्जाम बुक हो जाए, तब इतना प्रेशर होता है। प्रेशर की वजह से हमें आ, कहते हैं ना कि चीज़ें क्रैम कर लेते हैं और बाद में एग्जाम में हो जाती हैं, ठीक है, लेकिन उसके बाद का क्या, आपका लाइसेंस आपकी लाइफ का सवाल है, क्योंकि उसी लाइसेंस के बेसिस के ऊपर आपकी सक्सेस है, उसी लाइसेंस के बेसिस के ऊपर पूरी लाइफ खड़ी हुई है। क्योंकि बहुत सारे लोग जो है उनकी एक ही जॉब ये होने वाली है, राइट, आरएन की जॉब। तो इसके साथ आप प्ले नहीं कर सकते इस लाइसेंस के साथ, और उसको लेने के लिए जितनी एफर्ट्स आपका जो कोच है वो मेंटर लगा रहा है उससे ज़्यादा आपको लगानी है, क्योंकि आपके कंसेप्ट्स क्लियर होंगे तभी आप सर्वाइव कर सकते हैं रियल एनवायरनमेंट में। और जो दो दो हज़ार डॉलर्स हम दे रहे हैं, कितनी कितनी मुश्किल से हमने बनाए होते हैं। मैंने जब अपने एग्जाम की प्रिपरेशन की थी, मेरे पास एग्जैक्टली 11 डेज थे प्रिपेयर करने के लिए, लेकिन मेरा एग्जाम पास हुआ क्योंकि मैं बहुत, मेरी will power strong थी और मुझे था कि मुझे ये क्लियर करना है। 18 आवर्स की मेरी प्रिपरेशन थी, दिन में, हर दिन में 18 आवर्स की मेरी सिटिंग थी, जिसमें मुझे खाना पीना सोना कुछ भी याद नहीं था, क्योंकि मेरे मन में था कि ये मेरा गोल है और मुझे ये अचीव करना है। और मुझे अगर चैलेंजेस आते थे, बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस थे जो मेरे गलत हो जाते थे, और फिर मैं क्या करती थी, यूट्यूब पे जाती थी, बहुत सारी वीडियोस देखती थी। टाइम कम था 11 डेज़ का, लेकिन उसके बाद भी जब मेरा एग्ज़ाम क्लियर हो गया ना तो मैंने स्टॉप नहीं लिया। मैंने जब मुझे फर्स्ट जॉब मिली थी उसके बीच के जो 20-25 दिन थे उसमें भी मैंने देखा कि मुझे ये बहुत चैलेंजिंग लगा था एग्जाम। जब मैं रियल में फ्लोर पे जाऊँ, काम करने के लिए जाऊँ, तो मुझे ये सब चैलेंजेस ना आए। तो ये करने के लिए आपको कोई और नहीं बता सकता, आपको खुद के ऊपर एनालिसिस करनी है कि मुझे कौन से कंसेप्ट्स क्लियर नहीं है।
लेकिन सब लोग जा रहे हैं कि थाउजेंड वहाँ से पास हो गए हैं बच्चे, तो हमें वहीं से जाके क्लासेस लेनी है। ठीक है, आप जाएं, अगर आपको सच में लगता है कि आपकी मनी जो है आप किसी को दे सकते हैं और आपके पास इनफ मनी है, आपके पास कोई और जो जॉब है उसके उससे आप काफ़ी अच्छा बना रहे हैं, तो आप नहीं खुद इतना हार्डवर्क करना चाहते, लेकिन बाद में भी करना ही पड़ेगा। जब बाद में आरएन की जॉब ले लेंगे तब भी करना पड़ेगा, तब फिर बाद में बुक्स को, वही बुक्स को आप दोबारा से खोलेंगे जब आपको लगेगा कि हाँ मुझे ये नहीं आता, मुझे ये चैलेंजेस आ रहे हैं, फिर गूगल की तरफ जाएंगे, फिर आपके परफॉर्मेंस अप्रेजल्स होंगे जिसमें आपके मैनेजर्स लिखेंगे कि इसको ये भी नहीं आता, ये भी नहीं आता। ठीक है, तो आप थोड़ा इस तरीके से तैयारी करें कि जब आप फ्लोर पे भी जाएं तो आपके पास एटलीस्ट जो थियोरेटिकल नॉलेज है उतनी तो हो कि आप हेल्प कर सकें डॉक्टर्स की, नर्स प्रैक्टिशनर्स की, अपनी फेलो नर्सेज की, एस बार को यूज़ कर सकें, आपको सिचुएशन बैकग्राउंड असेसमेंट समझ समझ में आता हो, पता हो कि एब्डोमिनल असेसमेंट कैसे करते हैं, कौन सा पैटर्न फॉलो करते हैं असेसमेंट करने के लिए, कौन सी चीज़ सबसे बाद में करती हैं करती हैं जब असेसमेंट करती हैं। तो ये सब चीज़ें जब आप बुक्स को डिटेल में पढ़ेंगे ना तो आपको समझ में आएंगी। और आपका सबसे बेस्ट टीचर जो है वो खुद आप हैं। अगर आपने बीएससी नर्सिंग की हुई है, आपने डिप्लोमा किया हुआ है, जीएनएम की हुई है, तो मुझे नहीं लगता आपको किसी भी क्लास की ज़रूरत है। लेकिन फिर भी अगर आपको लगता है कि आपको क्लासेस चाहिए तो ज़रूर लें, लेकिन उसके अलावा जो आपने करना है वो ये है कि हर एक लेटर, हर एक बुक का जो आप फॉलो कर रहे हैं उसको ध्यान से पढ़ें। हर एक सेंटेंस सॉन्डर का एक क्वेश्चन बन सकता है। ठीक है, उसको इस तरीके से पढ़ें कि आपने सिर्फ आपका गोल ये नहीं है कि हमने 75 पे पास करना है। जो 75 पे पास कर रहे हैं उनको भी कुछ खास ज़्यादा नहीं मिल रहा है, लाइसेंस ही मिल रहा है। जो लोग 120 तक जा रहे हैं उनको भी वही लाइसेंस मिल रहा है। क्या कभी जॉब के टाइम पे आप ये कह पाए हैं कि मेरा 70 क्वेश्चंस पे शट डाउन हो गया था, मेरा एग्जाम क्लियर हो गया था? नहीं ना। आपको क्या दिखाना, आपका लाइसेंस नंबर, आपका जुरिस्डिक्शन के साथ क्या लाइसेंस नंबर है, वही चेक करते हैं। आगे पीछे की स्टोरी किसी को नहीं देखनी। क्या आप किसी, कभी किसी को बता सकते हैं कि मैंने एक्स वाई जेड से क्लासेस ली हैं? क्या आपको कुछ ऐसा उसका बेनिफिट मिल रहा है एक्स्ट्रा कि आपने उसी से क्लासेस ली हैं और आपका एग्जाम क्लियर हो गया? या आपको कुछ ऐसा एक्स्ट्रा मिल रहा है कि आप बोल रहे हैं कि हाँ जी मैंने तीन अटैम्प्ट्स में किया या मैंने एक अटैम्प्ट में किया तो मुझे आप फिर से जॉब दे दें क्योंकि मुझे ज़्यादा आता है क्योंकि मैंने एक अटैम्प्ट में किया। ऐसा कुछ नहीं है। ज़्यादा जब आप जाएंगे ना फील्ड में, जो आरएन का एग्ज़ाम आप दे देंगे उसके बाद आपका लाइसेंस आएगा, तो ये मेरी वीडियो आपको ज़्यादा समझ में तब आएगी, क्योंकि मैं बहुत लोगों को मिलती हूँ जिन्होंने क्लासेस लेकर या इधर उधर से जो उनकी जुरिस्डिक्शन के लाइसेंस कन्वर्ट करके ली है, अपना लाइसेंस लिया है यहाँ पे, लेकिन अब बहुत चैलेंजेस आ रहे हैं क्योंकि हमने नहीं अटेंशन पे की कि हमें खुद से प्रेपरेशन करने टाइम क्या समझ में नहीं आया और क्या आया, उसके ऊपर हमने नहीं फोकस किया।
तो जब रियल में वही क्लाइंट एकदम से निकल के आ जाता है, रीनल फेलियर का क्लाइंट जब आपके सामने आ जाता है, ठीक है, तो आप एकदम से पॉज ले लेते हैं क्योंकि आपको नहीं पता क्या करना है, ठीक है। एन पीस को बोल देते हैं, डॉक्टर्स को बोल देते हैं कि ये ये चीज़ें मैंने नोट की है, लेकिन रियल में जो हमने बुक से पढ़ा NCLEX बुक में, क्योंकि हमारे प्रिपेयर करवाने वाले इंसान ने हमें दस क्वेश्चन ऐसे बता दिए जो एग्जाम में पूछे जाते हैं, या ऑलमोस्ट दस चीज़ें ऐसी बता दी जिसके ज़्यादा चांसेस होते हैं टेस्ट होने के, हमने वो कर लिया। आसपास का जो है, क्या एग्जाम जब बीमारी आती है किसी क्लाइंट को, वो ये सोच कर आती है कि NCLEX exam में इसके बारे में ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं तो मैं ये वाली बीमारी किसी को पकड़ लेती हूँ जाके, नहीं, बहुत रेयर डिसऑर्डर्स भी निकल के आ जाते हैं, ठीक है। और बहुत सारी ऐसी सिचुएशंस आ जाती हैं वो जो इतनी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं होती, जिसमें इतनी क्लिनिकल नॉलेज भी नहीं चाहिए होती है। क्या आपका एटीट्यूड है, क्या आपका बिहेवियर है मेंटल हेल्थ में भी, ठीक है, वो सब चीज़ें भी आपको ध्यान से पढ़नी है, ठीक है। तो आप इन सब चीज़ों को ध्यान में रखें, अपनी खुद की प्रेपरेशन करें जितना कर सकते हैं, अपने पैसे को बचाएं, तीन अटैम्प्ट्स कर लें, कोई चक्कर नहीं है, लेकिन आपको पता होगा आपने खुद से किया है। फिर भी अगर आपको लगता है कि नहीं नहीं हो रहा है, कोई और चाहिए जो हमें फीड बना कर दे और उसको खा लें, तो you can go for that. लेकिन मेक श्योर कि अगर आपको प्रेपरेशन करने के लिए किसी और की सपोर्ट चाहिए तो उसके बाद भी आपको किसी और की सपोर्ट चाहिए। फिर असेसमेंट सिखाने के लिए भी किसी को ढूंढ लीजिए, फिर इंटरव्यू के लिए भी किसी को ढूंढ लीजिए, फिर कोई ऐसा इंसान ढूंढ लीजिए जो आपको बाद का सारा you know afterwards क्या होता है उसके बारे में भी डिटेल में डिटेल में बताएं, क्योंकि वो रियल क्लाइंट्स हैं आपके साथ जो वर्क कर रहे हैं, आप जो आपके क्लाइंट्स हैं वो रियल है, वो लाइव जिंदा इंसान है जिनके साथ थोड़ा सा भी इधर उधर हो गया तो उनकी लाइफ खतरे में आ सकती है। ये सब चीज़ों को ध्यान के ध्यान में रखते हुए वर्क करें और मेरे साथ जुड़े रहें, मेरे चैनल के साथ जुड़े रहें। आपको कोई भी क्वेश्चन है मुझे इंस्टाग्राम पे आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं नवजोत टॉक्स पर। Till then take care, bye.